अलीगर में नुमाइस का अपना एक प्रमुकिस्थान है क्योंकि साल बर में ये एक ऐसा उत्सव होता है जिसमें कि यहां के आसपास के जिलों के बहुत जनता सहभागिता निवाती है यहां के जो प्रवारी है एलियम सिटी आज हम आपसे यहां की तैयारियों पर पूछते है सर यहां पर जो इस समय तैयारी चल रही है क्योंकि अभी कुछी समय बचा है नुमाइस का तो यहां पर क्या विसे तैयारी है वर्ष 2014 में जो नुमाइस लगने जा रही है पिछले सभी वर्षों से अलग रहेगी नया रूप लेकर के रहेगी और जदा अच्छा करने कोशिच की जा रही है इस वर्ष आपको एक नया भव मंच तैयार करके दिया जा रहा है जिसमें बहुत बड़ी नाइट जो अभी तक हमारे पास करिशनांजली में लगबग 3,000 तक ही संख्या को रवस्तित करके प्रोग्राम दिखाने की छमता थी उसको बढ़ा करके हमने 10,000 से 15,000 तक ही भीड भी अगर आकर उस प्रोग्राम को देखना चाहेगी तो उस नए मंच में खुले में एक बहुत बड़ा मंच तयार किया गए उसमें देख पाएंगे तो जो बहुत से लोगों की शिकायद राजाती थी कि हम पो पास नहीं मिला या हम जाएंगे तो बतानी प्रोग्राम नहीं देख पाएंगे या कई बार जो दबरदस्ती होगी गेटों से एंट्री नहीं मिल पाएगी तो इस तरह की समस्या आपकी बार खतम हो जाएगी यह बहुत बड़ी चीज होई है कि जितने अलिगरदवासी हैं जो भी प्रोग्राम को देखना चाते हैं पसंद करते हैं वो आएंगे और उनको देखने का मुका मिलेगा तक बहुत दूर तक मंच जो हमारा है वो लगबग 6,5 फिट की हाइट पे है लिहाजा बहुत दूर जो से भी प्रोग्राम को देखा जा सकता है आप इस समय जिस पार्ग में खड़े है और जिसकी तःयारियों का जायजा ले रहे हैं तो यहां पर इस पार्ग में इस वार क्या अलग किया है prat में इस पार्ग में आपको पर को भर किसे फुद्ध रह्टन कराया गया तो अपना मजबूती पकड़ लिये हैं, इसलिए अब इससने उनकी खुबसूरती अलक्सी दिखाई देती है, एक हट बीच में बनवाई जा रही है, एक लाल पत्थर में खुबसूरत सी एक बिजाइन में हट तयार करा रहे हैं, वो एक अच्छा आकरशन रहेगा, जब बनके सीनरियों को सही कराया गया है, कुछ नई सीनरिया लगाई जाएंगी, तो बिलकुल नया रूप दिखाई देगा, लाइटों में भी मजबूती करी गई है, और जो फवारे हैं, वो भी पहले से मजबूती, अच्छे करे गए हैं, इस बार हम आप कोसिस करेंगे, कि हम अप करें कुमार के में में लिखाई